Hello everyone, welcome to wifistudy which are part of Unacademy group. दोस्तों आज से एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं जिसमें एक्सपेक्टेड GK और साइंस के क्वेश्चन आंसर कवर कराने वाला हूं railway group D 2022 के लिए, क्योंकि अभी एग्जाम चल रहा है तो जिस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा रहे हैं वैसे ही क्वेश्चंस मैं आप लोगों को करा रहा हूं। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को रेगुलर देखिए wifistudy चैनल पर रात में 11 बजे, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करिएगा। तो चलिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों। टेलीग्राम का नेम है Saurabh Malik ऑफिशियल। यहाँ से आप लोगों को डेली स्पेशल क्लासेस के लिंक मिल जाएंगे, साथ ही साथ इंपॉर्टेंट पीडीएफ भी मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पर आप प्लस Subscription के सारे बेनिफिट ले सकते हैं, जैसे कि live classes, structured course, weekly test, unlimited access और भी सारे बेनिफिट। और ये कब मिलेंगे दोस्तों? जब भी आप किसी भी कैटेगरी में प्लस Subscription ज्वाइन करेंगे और कोड यूज करेंगे STUDY10, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। Let's crack mission SSC with Unacademy दोस्तों, इसमें एनरोल कर लेना। इसके सभी बेनिफिट आपको एक ही कैटेगरी में मिल जाएंगे, एसएससी कैटेगरी में, तो आप इसको जैसे ही ज्वाइन कर लेंगे। और अभी देखिए एसएससी कैटेगरी में भी आपको नोट्स की हार्ड कॉपी मिलने वाली है। और ये किनको मिलेगी दोस्तों? ये आइकॉनिक जो लर्नर होंगे हमारे, जो आइकॉनिक Subscription ज्वाइन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग संकल्प बैच, लक्ष्य बैच और complete batch on general studies, ये सभी स्टार्ट हो चुके हैं, एनरोल कर सकते हैं कोड STUDY10 के साथ में। साथ ही साथ आइकॉनिक में भी दोस्तों STUDY10 code ही अप्लाई करेंगे। आइकॉनिक के फीचर होते हैं priority in doubt solving, priority in live classes, और बाकी आप लोग डिटेल में देख सकते हैं। Test series free of cost है, ये लगा सकते हैं। रेज हैंड करके आप अपने सारे डाउट पूछ सकते हैं। लाइव क्लास के दौरान, आफ्टर लाइव क्लास भी आप अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य पदार्थ विटामिन सी का स्रोत नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? विटामिन सी का स्रोत नहीं है कौन सा खाद्य पदार्थ? तो पोटैटो तो है, मैंगो भी है दोस्तों, ठीक है, गाजर भी है, बट यहाँ पे फिश नहीं होगा, तो right answer is option C, ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, जापान का संसद के रूप में जाना जाता है, यानी कि जापान की संसद के रूप में आ, जाना जाता है। तो जापान की जो संसद को दोस्तों जाना जाता है वो डाइट के रूप में जाना जाता है, यानी कि right answer is option A, ठीक है। सऊदी अरब की मुद्रा निम्नलिखित में से कौन सी है? सऊदी अरब की जो दोस्तों मुद्रा है वो है आपकी रियाल, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर होगा भाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 45 निम्नलिखित में से किस प्रावधान से संबंधित है? भारतीय संविधान का अनुच्छेद 45 निम्नलिखित में से किस प्रावधान से संबंधित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल छह वर्ष की आयु तक के सभी बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, free and compulsory education for all children till they complete the age of six. Alright, चलिए पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी में खालिस्तान की उच्च सामग्री है। Soil of western Rajasthan have a high content of. तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फास्फोरस, यानी कि D is the right answer. ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है कि खेल दिवस हर साल 29 अगस्त को खालिस्तान के आ, सम्मान में मनाया जाता है। तो खेल दिवस दोस्तों हर साल मनाया जाता है 29 अगस्त को, और ये Dhyanchand the hockey wizard, Dhyanchand hockey जादूगर के आ, खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है, इनके सम्मान में। दोस्तों जब कोई विधेयक एक कानून बन जाता है, देखिए कोई भी विधेयक जब तक कानून नहीं बनता जब तक उस पर राष्ट्रपति अपनी सहमति नहीं देता है, ठीक है। तो right answer is option C, ये आप लोगों को याद रखना है। गाइज अगला क्वेश्चन आता है, अनुवांशिक जानकारी में संग्रहित है। The genetic information is store in. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर डीएनए हो जाएगा, option A is the right answer. Question है, जलियांवाला बाग नरसंहार की किस त्योहार पर हुआ था? तो जलियांवाला बाग नरसंहार किस त्योहार पर हुआ था दोस्तों? राइट आंसर इज बैसाखी, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किसमें उच्च लौह तत्व है? Which of the following has high iron content. तो दोस्तों यहाँ पे अगर बात की जाए तो सबसे अधिक लोह जो पाया जाता है वो पनीर में नहीं दोस्तों, एग में भी नहीं, मिल्क में भी नहीं, ग्रीन वेजिटेबल्स में। तो right answer is option C, ठीक है। क्वेश्चन आता है, पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन नहीं रहा है? Who has not been prime minister of Pakistan. जो कभी पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर रहा ही नहीं है वह कौन है दोस्तों? Ayub Khan. Right answer is option B, ये आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों हरारे की राजधानी है, Harare is the capital of, तो हरारे की राजधानी है जिम्बाब्वे, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा तकनीकी आविष्कार पहले आया था? कौन सा तकनीकी आविष्कार दोस्तों पहले आया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा टेलीस्कोप, यानी कि B is the right answer, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, association of South East Asian nation का मुख्यालय कहाँ पर है? तो association of South East Asian nation has its headquarter at Jakarta, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा।
अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस निम्नलिखित में से किस तिथि को मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस निम्नलिखित में से किस तिथि को मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मार्च आठ, यानी कि D is the right answer. Question आता है, उस्ताद जाकिर हुसैन निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र का प्रतिपादक है? Ustad Zakir Hussain is an exponent of which of the following musical instrument. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा क्या होगा? तबला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। गुप्त काल में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ वह कौन सा था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है वह कौन सा विश्वविद्यालय जो गुप्त काल में प्रसिद्ध हुआ, तो नालंदा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ये आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों स्वर्गीय इफ्तिखार अहमद निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रसिद्ध थे? तो ये आ, किस क्षेत्र में प्रसिद्ध थे दोस्तों? बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना है अभिनेता, यानी कि एक्टिंग के क्षेत्र में ये प्रसिद्ध थे, ये आप लोगों को याद रखना है। बाणभट्ट किस सम्राट का दरबारी कवि थे? तो बाणभट्ट जो है वो किस के दरबारी कवि थे? ये दरबारी कवि थे दोस्तों हर्षवर्धन के। और यह आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहले भी कई बार एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। ठीक है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ चौवन निम्नलिखित में से किसका वर्णन करता है? Article 254 of the Indian Constitution describe which of the following. तो राइट आंसर इज बिल्कुल दोस्तों देखिए, केंद्रीय कानूनों और राज्य कानूनों के बीच किसी भी संघर्ष के मामले में केंद्रीय कानून प्रबल होगा। ठीक है, ये आर्टिकल 254 बताता है दोस्तों, यानी कि कोई भी ऐसा कानून बनाया जा रहा है जो दोस्तों स्टेट में भी बनाया जा रहा है और सेंटर में भी सेम मुद्दे पर, तो उसमें सेंटर का जो आ, मतलब यहाँ पे कानून होगा वो मान्य होगा। ठीक है, in case of any conflict between union laws and state laws, the union laws shall prevail, ये आप लोगों को याद रखना है। ऑलराइट, देखिए मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है अनअकैडमी पर, ढाई बजे दिन में और रात में ग्यारह बजे। दोनों क्लासेस बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। पाँच हज़ार क्वेश्चन आंसर हम कवर कर रहे हैं और पाँच हज़ार क्वेश्चन आंसर की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाती है। टेलीग्राम का नेम है सौरभ मलिक ऑफिशियल, इसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पीडीएफ पे चलते हैं। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, दवाओं के दुरुपयोग और अवैध रूप से तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? और अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा दोस्तों।
देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध व्यापार के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस 26 जून को दुनिया भर में मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों 26 जून हो जाएगा, ठीक है। और देखिए जब सेशन पसंद आता है भाई तो लाइक भी कर दिया करो, ठीक है, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दिया करो। दूसरा क्वेश्चन है, मन्नार की खाड़ी किसके तट पर स्थित है? तो मन्नार की जो खाड़ी है दोस्तों वो किसके तट पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों तमिलनाडु के तट पर, यानी कि राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होने वाला है। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल नहीं खाता है? आंसर बताइएगा। देखिए यहाँ पर देखिए अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तीन लिस्ट होती है, एक तो यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। ये आपकी जो चौथी लिस्ट है ये कोई लिस्ट ही नहीं होती है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। जो यहाँ पे एजुकेशन अगर मैं बात करूँ तो ये कॉन्करेंट लिस्ट का विषय है जिसमें यूनियन और स्टेट दोनों रूल और रेगुलेशन दोस्तों कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आ जाता है, भारतीय अर्थव्यवस्था किस प्रकार की है? तो बहुत इजी क्वेश्चन है, कई बार मैं भी बता चुका हूँ। भारत की जो अर्थव्यवस्था है दोस्तों वो मिश्रित है, यानी कि मिक्स्ड इकोनॉमी है। इसमें प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर दोनों काम करते हैं, तो ये इसलिए मिक्स्ड इकोनॉमी है। पुस्तक प्लान्ड इकोनॉमी ऑफ इंडिया के लेखक कौन थे? तो पुस्तक प्लान्ड इकोनॉमी के लेखक थे दोस्तों एम विश्वेश्वरैया, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर होने वाला है। क्वेश्चन आता है, मानव में भोजन के पाचन की प्रक्रिया शुरू होती है। तो मानव में दोस्तों पाचन की प्रक्रिया शुरू होती है कहाँ से? माउथ से, यानी कि मुंह से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक निकाय है? Which of the following is a constitutional body? तो इनमें से कौन सा एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है? तो इनमें से कोई भी नहीं है, नन ऑफ these हो जाएगा दोस्तों, इनमें से कोई नहीं, तो डी राइट आंसर होगा। दोस्तों नासा के किस मिशन ने पहली बार मानव को चांद पर भेजा गया था? देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, अपोलो कार्यक्रम, जिसे प्रोजेक्ट अपोलो के नाम से भी जाना जाता है, national aeronautics and space limited जो है दोस्तों आपकी नासा, ये गया था यहाँ पर अंतरिक्ष में 1969 में से 1972 तक चंद्रमा चंद्रमा पर पहले मनुष्य को उतारने वाला सफल इनका जो प्रोग्राम था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अपोलो प्रोग्राम, ठीक है। 1969 में गया था, 1972 तक, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। एम के गांधी चंपारण में कब पहुंचे थे? एम के गांधी दोस्तों चंपारण में पहुंचे थे अप्रैल 1917 में, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा।
दोस्तों शिवालिक पहाड़ियाँ निम्नलिखित में से किसका हिस्सा है? तो ये है दोस्तों शिवालिक पहाड़ियाँ, अगर मैं बात करूँ तो ये हिस्सा है हिमालय का, तो राइट आंसर इज सी, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है नंदा देवी निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो, तो दोस्तों Nanda Devi is located in which of the following state? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड, तो ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है दोस्तों जीव विज्ञान में निम्नलिखित में से कौन कोशिकाओं की ऊर्जा मुद्रा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ए टी पी इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। दोस्तों क्वेश्चन है किस जानवर का तीन कक्षीय हृदय होता है? तो देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लेजार्ड यानी कि छिपकली का। उस रक्त वाहिका का नाम बताइए जो रक्त को वापस हृदय तक ले जाती है। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सिरा, यानी कि A is the right answer. Question है पौधों में भोजन का परिवहन होता है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्वेश्चन है transportation of food in plant take place through, तो फ्लोएम दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन आता है दोस्तों रबारी, भारवद और चरण समुदाय की आदिवासी स्थिति पर निर्णय करने के लिए किस राज्य ने पैनल आयोग का गठन किया है? तो ये किया है दोस्तों गुजरात राज्य ने, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। देखिए बीसीसीआई के अंतरिम सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हेमांग अमीन, यानी कि D is the right answer. Question किस राज्य सरकार ने सभी सड़क के किनारे की धार्मिक संरचनाओं को हटाने का आदेश दिया है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उत्तर प्रदेश, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन आता है किस देश ने 2021 एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट की मेजबानी करने की योजना बनाई है? Which country plan to host 2021 Asia cup cricket tournament? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा श्रीलंका। क्वेश्चन है गुरुप्रिया ब्रिज किस राज्य में स्थित है? Gurupriya bridge is located in which state? तो इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइएगा, क्या आंसर होने वाला है? दोस्तों आंसर होगा उड़ीसा, यानी कि D is the right answer. उपभोक्ता शिकायत निवारण के लिए ग्रामीण उपभोक्ताओं की सुविधा के लिए कॉमन सर्वेंट सॉरी सर्विस सेंटर को किस पोर्टल के साथ एकीकृत किया जा रहा है?
दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ई दाखिल, यानी कि A is the right answer. Question है, भारत के युद्धपोत प्रलय ने किस स्थान पर दो नौसेना रक्षा प्रदर्शनियों नेवेडेक्स 21 और आइडेक्स 21 में भाग लिया? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अबू धाबी में। ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है। <clears throat> क्वेश्चन है दोस्तों, I R D A I द्वारा कोविड नाइन्टीन के मद्देनज़र विश्व भर में साइबर हमलों में तेजी से वृद्धि के कारण इसकी सूचना और सुरक्षा दिशा निर्देशों की समीक्षा करने के लिए गठित समिति का सदस्य कौन है? डॉक्टर जानकी राम दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सी यूपीआई ऑटो पे विकल्प को अपने ऐप के साथ एकीकृत करने वाली भारत की पहली व्यावसायिक म्यूजिक स्ट्रीमिंग सेवा बन गई है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा गाना, यानी कि D is the right answer. भारतीय ऑटोमोटिव और रेल पार्ट्स बनाने वाली कंपनी ओमो सेकी किस देश की इलेक्ट्रॉनिक वाहन निर्माणक संयंत्र स्थापित करने के लिए 100 करोड़ रुपए का निवेश करने जा रही है? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बांग्लादेश, यानी कि B is the right answer. ठीक है, देखिए जरा सा ना आप लोग टाइम को ठीक करिए भाई, क्योंकि दो क्लास होती है दिन में ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे अनअकैडमी स्पेशल क्लासेस, दोनों को ज्वाइन करिए। और अनअकैडमी पर जो दोस्तों तीस जनवरी को कॉम्बैट है उसमें एनरोल कर लेना, कोड यूज करना है STUDY10, और किसी को Subscription ज्वाइन करना है तो तब भी आप ये कोड अप्लाई करके ज्वाइन कर सकते हैं। चले चलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video, मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को Subscribe कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.